परिवार के बारे में नहीं सोचा तो यह सब अपने परिवार वालों के लिए कर रहा है मेरे 30 लाख की इंशोरंस पॉलिसी मेरे मरने के बाद वो पैसे मेरी बीवी को मेरी बच्ची को मिल रहेंगा इन्होंने मिस्टर शा की ऑफिस में बॉम रखा और वो बॉम भट गया जिसकी वज़े से मिस्टर शा की तो मौत हो गई और उसरे आंट लोग जखमी हो गए मैं अभय को हारने नहीं दू पबर अभय की हार में असला थयरी की जीत है वो रोज मरेंगे, तिल-छ़ोर मरेंगे, रोज सूली पर चड़ेंगे क्या यही चाहता था तु? यही चाहता था तु? लिपन, तो पालिसी के पैसे? पैसे, पैसे, पैसे पैसे तों मिल जाएंगे उन्हें किन्हा क्या लगता है तुझे bury गर्व से खरचेंगे पैसे ले अनन्या उन पैसो से गुड़िया खरीद कर लाएगी और गुड़िया से बात करेगी कहेगी यह मेरे पिता ने खुन किये थे उससे पैसे मिले, उससे तुम्हें खरीद कर लाए हूँ, खुनी थे मेरे पापा, अगर अनन्या तुझ से आकर पूछे, कि बापु क्या तुम हत्यारे हो, क्या खुन किया तुमने, क्या कहोगे तुम अनन्या से, क्या कहोगे तुम अनन्या से, क्या कहोगे तुम अनन्या से, मैंने कोई खून नहीं की मैंने किसी को भी नहीं मारा किसी को भी मैं तो सिर्फ हादसे का फायदा हो उठा करके खुद को फासी पे चड़वाना चाहता था मैं चाहता था कि पालिसी में पैसे मेरे बीबी बच्चों को मिल जाए और यह टॉपम सौर्व पैसे ही सब कुछ होते है कि रिष्थे कुछ नहीं होते बटव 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 तो भूब से भूल जाए अब यह बता कि या वह बाउम तुन्हे अपने बैग मैं तुड興 Guitar होगा नई मैं तो ऑफिस अपने ही सेली लीने किया थे वो बॉम मेरी बैग में गैसे है मुझे बिल्कुल ही भार। सोच के बता, क्या क्या हुआ था उस दिन? बैग कहीं छूटा था तुझसे, किसी ने बैग को छूआ था, जो बाउम डाल सके उसमें… क्या गटनाय कटी ही थी, याद करके बता है? अब है नहाने का पाने गरम हो गया अच्छिक अधा मैं निकल रहा हूं पापा बोलना नहीं हाँ पैंसिल बोक्स नहीं भोलोंगा पक्का अधा साब हम आप पकर अगले मेने खाले कर देंगे अरे जब तक चाहो रहो बाड़ा भी जब मिले तब दे देना लेकिन इसके बदले मेरा एक छोटा सा काम करना बढ़ेगा खौंसा काम इस प्लैट में मेरा कुछ समान रखना है कैसा समान यह पूछना तुम मारा काम नहीं है शुकर मनाओ इस गर में अभी तक रहने दे रहा है ठीक है मैम शाम तक सोच की बताता हूँ तुम्हें अंदाजा था किस सामान की बात कर रहा है नहीं पर जाहिर है कुछ गलत लाओं कुछ दो नमबर का माल लाओं वो मेरी मजबूरी का फायदा उठाना चाहता है मैं अस वक्त कुछ बोल नहीं सकता था परना वो मुझे मेरे गार से निकाल देता ये भी संभव है कि कोई सामान रहा ही ना हो किवल एक बहाना हो तुझे अपने बैक से दूर करने का और रहा है हो सकता है लेकिन एक एक मरे हुए को मार के क्या पाया और होंडा की मिस्टर शाह से भी कोई दुश्मनी नहीं पिर क्या हुआ था उसके बाद घंशु भाई से मिलने ही गया था जिसन से मैंने लाखों रुपए कर्च लिया था एई रो और तो ही मंगने को आया क्या नहीं भाई मैं एक डील लाया हूँ भाई 30 लाख की मेरी इंशॉनस पॉलिसी है अगर मैं मरता हूँ तो वो 30 लाख मेरी फैमिली को मिल जाए तो आपके आठ लाख रुपए आपको असानी से मिल सकते हैं तो पिर तू मरता क्यों नही आप उसी के लिए आया होगा है आप मुझे मार दें आप मेरी मेरी बीवी से आठ लाक रुपर आठ क्यों आप दस ले ली जाएगा उससे मेरे मन में के बाग चा माहिला मानना पड़ेगा तेरे को मैं अपनी अखी लाइफ में तेरे जैसा नमूना नहीं देखा इतने दिन से मैं तेरे को बोल रहे ला था कि तू मेरा पैसा नहीं देगा तो मैं तेरे को मार देगा और आज तू मेरे को बोलता है कि मेरा पैसा तभीच मिलेगा जबी मैं तेरे को म करने पिर्दार में और कल को पुलिस को मालूम पड़े तो मैं सिदा जेल में नहीं नहीं दो आपकर है अगर अगर को मरनेका ही ए तो अदिखा के शॉत कि यह पाप मेरे सिर पे क्यों डाल रहे ला तू आये मैं वढ़ि नहीं है जा निकल बलाने को आयाकि पैसे यह चमन्थ उना हिसके मुबे मार दफा कर इसको यहांसे है और भी हम और इसके बाद कुम हो ग kimchi गए थे हैं अफिस नहीं अफिस नहीं म मैड मूढ पैंसिल बॉक्स लेने का दया ठापनी बेटी के लिए आप सही थे वोजिन मैं अब कहीं मरना के लिए लिए गया है मुझे पैंसिल बॉक्स गिफ्ट करना था अपनी बैटी को तो वह एक जड़ा अच्छा सा पैंसिल बॉक्स देना दस साल के बच्ची के लिए और उस दोरान तुम्हारा लैप्टॉप बैट साथ था पूरा दिन मेरे पास था फिर उसके बाद मैं शाह केमिकल्स गया था वास है क्या ऐसाथ पर दामदरन साथ के साथ मिटिंग है ठीक मैं रुकता हूँ जरस आप बैग देखो कि मैं वाश्रूम से आता हूँ यह को अधा इसके आगे की कहानी हम सब जानते हैं कुल मिला के या तो हंडा ने या घंचु ने या फिर बफलू ने वो बॉम तुम्हारे द्रैक में रखा तको थाबित कैसे किया जाए केडीब मुझे बचा लो क्यों तुम तो बचना चाहते प्रम मर्ना नहीं चाहते ठीक है कोशिश करूँगा एक शर्त पर किये या ये मामला ने पड़ जाए सब कुछ शेश हो जाए तो ये आत्मात्या का भूत तुम अपने सर से उतार होगे मरदानगी समस्या का सामला करने में होती है मेरे दोस्त जीवन से संखर्ष करने में होती है डर कर भागने में नहीं मैं मैं वाला करता हूँ हस मुझे बचा बबलू घंशु हांड़ यह तीनों मिस्तर शा को बॉम से क्यों राएंगे से बबलू तो चलो मिस्तर शा को जानता भी था पर घंशु और हांड़ यह दोनों तो मिस्तर शा को दूर दू तत नहीं जाते हैं पता लगा ना कोड़ेगा पता लगा टीके साँ मैं पता लगा तो अगर अबहे के सच कहने से वो बच जाता है तो केडी सर का यह थाद मैं सिंदे की भर नहीं हुलूँगा वो तो देखता है देखता आपके लैंडलोड मिस्तर हांड़ उनकी अभैसे कोई दुश्मनी थे I mean मिस्तर हांड़ को क्या फाएदा हो सकता है फाएदा? अभै को जेन पेचवाने से एक हो सकता है हांड़ ची आप मैं आपके किराया किराया मांगने कोनाया है मैं तो बैसे इसी आपका हाल चाल पूछने आ गया था देखे कितना बुरा हुआ आपके पती जेल चले गए वैसे आपको फिगर करने की बिल्कुल जरूत है अरे मैं हूँ ना आप इस घर में जब तक चाहे रह सकती हैं और आपको कभी भी किसी भी चीज की जुरूरत हो फे जिजगों के मुझसे गह दीज़े कमी ना कहींगा उन्होंने आपके घर में कोई समान रखवाने की बात की थे नहीं तो? कौन सा सामन थे? अच्छा हंड़ा एक बड़ मिस्टर हंड़, मैंने सुना है की निर्मल टावर्ज में आपके बास भाड़े पर फ्लाट्स है मुझे टूब एचकी का फ्लाट्चेर अपने ले अहां मिल जाएगा प्ताज़ार महिन और चार लाग दिपॉजट चार लाग ओके, कोई प्रॉब्लम लीग अचली उन्होंने मुझे कहा था किसने? मिस्टर शाह शाह के मिकल्स वाले मिस्टर नरेंदर शाह वो तुभे कहा मिला? उनकी देट से काफी पहले शाह और तेरे को मेरा नंबर देगा? अरे वो मेरा दुश्मन है सच बता, क्या चक्कर है? कोई चक्कर नहीं है उन्होंने ही मुझे कहा था कोई फ्लैट फ्लैट नहीं मुझे कहा था कोई फ्लैट फ्लैट नहीं मेरे पास चल निकल लिगाँ से जाओ जागे किसी और को तूड़ो अरे लेकिन Mr. Honda अरे हांडा साब मेरी बास तो सुनी कोई चक्करवकर नहीं मुझे अपने ले फ्लैट नहीं तूमको प्लाना एक बार इधर कुछ नहीं निकलो इधर से कोई ब्लाड ब्लाड नहीं अड़ो Mr. Honda Mr. Honda and Mr. Shyam है तुष्मनी किस पांगी चलो सुनते है अलो गंसु भाई वह नरण्दर शा वाला मामला सॉल वा गी नहीं समझो हो गया क्यों टेंशन है क्या गंसु भाई मेरे पास लाइफ में हर जगे टेंशन है गंसु भाई यह मामला अगर जो 2 दिन के अंदर सॉल नहीं किया तुमने तो तुम अपना बाकी पैसा भूल जाना है समझे? तो दिन क्या आड़ी हो जाए अपी कहा से आ रहा है? अच्छा गांचु भाई किदर? किदर को जाना है? गंचु भाई से मिलनेगा है गंचु भाई से शादी में आया क्या? मैं अदूला लगता हूं क्या? दिखता नहीं बाइक पर आया हूं, गोडी पर ने काम बोल काम क्या है? इस खिलोने को अंधर है फाइदे की बात करना है जिसमें आप उनका फाइदा गंची बाइक का फाइदा और तेरा फाइदा क्या है? क्या है? अबाज, वो गया काम यह अंडा भीना बेकार में ही डरता है भाई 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 यह लडगा अपनी गैंग में शामिल होना जाता है कौन है तू? कौन पीजाते रगो? गंचु भाई भीजा तो अब उनको उपर वालन है अब उनका नाम इकबाल शपरी है असलाव अरभाई वो क्या है ना? अब उन है आपका और आपका डेरिंग के बारे में बहुत सो है अब उनको बस एक बार एक बार अपनी गैंग में शामिल कर रचु भाई आप जो बोलेगा ना अब उनकरेगा धमकी, टोचिंगीरी, हफ़ता बसुली सब कुछ करेगा दो नंबर से लेकर दस नंबर तक यह हाथ आपके लिए सब कुछ करेगा बस एक बार एक चांस दो बस मैं पूरा चानबीन करने के बाद ही छोकरा लोग को अपने गैंग में भरती करता है क्या भाई, तु छानबीन करो ना, अप उनने कहा रुका है भाई एकबाल छपरी ना मैं पूंगा पल्टन गली में बढ़ा हुआ पहली चोरी आठ साल की उमर में की ठेले से अमरूद चोरा है बारा साल की उमर में चाचाचाजान की पॉकेट मारी 23 साल की उमर में वह याड है ना, वहांसे रिल की ट्रैक चुबए और वह सोला की उमर में, खिनारे की दुकान लुड़े और हां, बीस साल की उमर में वह सरकारी बैंक है ना, फृष्ष्ष्ष्ट पूरा साम यही उह है यही जय जयपुन का पायो डेटर ठीक है, ठीक है, चमन, जे, इसको ले तो दरा अंदर, और अगर सराभी जूट निकला ना, गंचु भाई, अपुन जूट नहीं बोलता है, बस एक बार, एक बार अपुन को चांस देते हो, एक बार आपका हाथ अपुन की सिप्पर आ जाया ना, तो अपुन, अपुन छोड जानता है अपुन की स्थाजित भाई का जूटा जानता है, वो अपुन के चोड़े भाई का वो डीर्शिप कांसल राएं, लाखो का नुक्सान करा दी, अपुन चोड़े का नहीं उसको, अब उसको शाख एमिखल जूटा भाई नचिकेज शाए अजा तेखता है ना, उस तेरी चानबीन में सबको ठीक ठाक निकला तो तू अपने गैंग के अंदर शुक्राए भाई, बहुत बहुत शुक्राए आपका अब बोल, जरा समाल के, अरे एक लड़का या था मेरे पास, शाह का नाम ले रहा था क्या बोला? अरे उसने मेरी गाड़ी में माइक्रोफोन रखी, और हमारी सारी बात सुनी तो देखने में कैसा था हूँ? देखने में तो यार अच्छे गर का लग रहा था ठीक है, मैं सब समाल देगा पका ना भाई, पका क्या हो भाई, आप घूर क्यों रहे हैं? रहता के तरह तू? भाई, बोला ना पल्टनगली पल्टनगली, पल्टनगली मैं भूल गया था अच्छा, पल्टनगली में अश्रफ कंगी को जानता करता है आप जानता हो ना भाई अश्रफ कंगी को जा अश्रफ कंगी पीछे चाया प्रेल था ठाके लाउस को आप आप बहुत अचा जाए गा बहुत अचा जाएगा तु मेरे गैंग का में पिल्लर बने का तू? याजआ गंशबै अब बनेगा आपके गैंक कमेंट आप मेन पिल्लर बनाएगा में तेरे ना बनाएगा आमोदरन यह सिर्ण कम से कम तीन करोड रुपय का घपला है क्या मोटा भाई को पता सा इसके बारे में नहीं सर अब ही शॉप हूँ उनके पास में औरेंज फाईल रहती थी जिसमें अपना सारा हिसाब रखते थे वो फाईल लियाओ उसे इन एकाउंट के साथ टैली करेंगे तो पता चल जाएगा किसने चोरी की है सर वो वो फाईल तो ब्लास्ट में जल गई जल गई यह जला दी गई एक एक आदमी की खबर लूँगा मैं मेरे फाई की महनत का पैसा था इतनी आसानी से नहीं चाने दूँगा समझ गई तुम तीन करोड रुपए हैं था के क्या हमें तो एक करोड बोला गयाता तू इतन करोड हो या तीन सू तूघे क्या से थे वह दोcribe से वह शोंद से हमारा हिस्सा बढ़े गा ना यानि की की त िगुना क्या तो लेगा क्या कषए हो नभला तो अगर की नहीं नहीं मिला तू आ नहीं देता पैसे, यो करना है यो कर ले, लेकिन एक बात याद रखा, अगर मेरा नाम आया, तो तू भी नहीं बचेगा, कि ये अपनी आवकात में रहे गामो दरण, आवकात तू अब मेरी देखेगा सब गंचु के लोगों ने मुझे पकड़ी लिया था, बहुत मुश्किल से निकला, साब, ये फोन देखा, मिसस्स विल्लमोरिया के जनम दिन पर उन्हें भेंट स्वरूप दोंगा, अच्छा है ना, सब बहुत अच्छा है, ये फोन चाहिगे तरह हो ना, अच्या ना, इसे प्योन, सर, आपने तो पैचान लिया, बताईए ये या कैसे आना हुआ, सर, आपके लिए एक खासम-खास खबर है, अच्छा, खासम-खास खबर, बताईए, पहले, पहले, पहले आपने कहा कि आपने खून किया था, आप इने वह बाम रखा तो और याणर और भी ये कह र आप कभी हाँ, कभी ना, ये ये सब यामिन होते हैं, देखिए, क्या इन्हें कानूनन अधिकार नहीं है अपने कथन बतलने का, नहीं, लेकिन उसकी ने एक मालच, है या नहीं, अब इनका कथन छूटा है, ये आपको प्रमानित करना है, और सत्य है, ये मुझे प्रमानित करना है, और इस कारिया में हमारी सहायता करने के लिए बबलु पंडे जी आएंगे अभी कट खरे में, साब, आज हमारा जमीर जाक क्या है, यहाँ जो कुछ कहूँगा आज, मैं सच कहूँगा सर, ये जो वहाँ बैठा है न, दामोदर, साब कंपनी का एकाउंट मैनेजर, साब, एक नंबर का लुच्चा आदमीया साब, साब, आफिस में ब्लास्ट होने के बाद, इसने हमें पाँच हजार प्या दे लिए, कहा कि तुझे औरेंज कलर की एक फाइल ढोनी है, उस फाइल से कुछ जरूरी काम है, तो क्या क्या जरूरी काम था उन है, उस फाइल में दामोदरन और हमारे मालिक मिश्टर शाह के बीच कुछ दिनों से टेंशन चल रहा था, हमारे साब भोज, पैसे का हिसाब मागते थे, क्या क्या टेंशन था, पैसो बोले कर, बोलते थे एकाउंट में घपला हुआ है, पैसा मिस्टिंग है, किधर है, हमने कहीं बार सुना, चाहे देते हुए, धमोदरन, क्या है यह सब, है, बार बार बोई की वो मिस्टेक्स, और हर महीने में तुमको पगार चाहिए टाइम पर, हा, सर, लगता तुम इस कंपनी के माले को, मैं तुमारे लिए काम करता हूँ, हा, मैं एकाउंटेंट हूँ, मैं सब चीज फिर वो फाइल मिली, अब, वो फाइल मिला मुझे, और, यह फाइल है क्या, अरे हा, यही तो है, आप, पाँच हजार के लिए अपना जमेर नहीं बेसकते, यह आदमी कलत है, इसने हमारे सहाब को मरवाया है, मिस्टर शाह को किसने मारा यह तेह करना अदालत का काम है, आपका नहीं, और डूसरी बात, वो जो बांब था, वो मिस्टर दामो तरण की बैग से नहीं, अभई दामले की बैग से मिला है, जो भी हो यह बताएए कि जब अभई दामले जी ने प्रवेश किया दफ्तर में, उन्होंने अपना बैग आपको सौपा था, उच्छोणों के लिए सौपा था, जी, हाँ, आपको क्या लगता है, कि बैग में मैंने बॉम डाला था, साब, आप चाहे तो CCTV कैमरे का फुटेज देख लिजे साब, देखाना साब, मैं निर्दोष हूं साब, मैं निर्दोष हूं, इसमें हैराने वाली कोई बात है यह नहीं, आप निर्दोष है, क्योंकि दोषी नहीं है, दोषी तो पहले से अभे दामले जी है, यह रॉनर मैं दामोदरन जी को कड़करे में बुलाने की अनुमती चाहत। सर यह यह बावलू मेरे बारे में जूट बोल रहा है, जूट बोल रहा है जूट बोल रहा है, मैं सच बोल रहा है, वाटक साहब प्लीज़, यकिन कर लीज़, निद्वान कर लीजे, यकीन कर लीजे, पाठक साहब, प्लीज दामोदर्ण जी की बात का यकीन कर लीजे, Your Honor, क्योंकि ये हादसे के पहले का CCTV फुटेज भी हमने देखा है और हाँ पे कहीं भी ऐसा इशारा नहीं है, कहीं भी हमने देखा नहीं है, कहीं दिखाए नहीं दिया है कि दामोदर्ण जी ने वो बॉम रखा हो हाँ, वही तो, आप मिस्टर नचीकी से पूछ लिए, वो भी तो उस दिन अपने भाई से मिलने आये थे, हाँ, हाँ जी हाँ, उस दिन मैं मोटा भाई से मिलने उनके ऑफिस में गया थे, लेकिन मुझे इस दामोदर्ण पर शखते थे मोटा भाई हमेशा कहते थे, कि इसकी नियत में खोट है, शक तो आप पर भी हो सकता है, मिस्टर नचीकी, वी अब आपके भाई के देहांत के बाद, उनकी ये 80 करोड की कमपनी, ये सब आपकी होगा मैं अपने भाई को मानूगा, क्यों नहीं, अपसर ऐसा होता देखा गया, तो आप ये कहना चाहते हैं, कि मैंने अपने सगे भाई के कैविन में जाकर बम रखा, संभव है, आप CCTV फुटेज देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा, मैं सिर वहाँ पर आदे घंटे के ल और एक बर देखना चाहिए, क्योंकि मुझे तो कहीं नहीं दिखा कि नचीकेज जी ने वह बैग वहाँ पर खोला, उसमें से बॉम निकाला, और फिर टेबल की नीचे रखा, ये जो बैग हमने देखा यहाँ, इस समय कहा है नचीकेज जी, कार में है, ये और अनलर मैं पाड़ी से लोगा है चाहिए, क्या कोड है अपका, 9-1-1 योर अनलर, मैं बबलू की बाद से सहमस हूँ, ये काम या तो अवे दाम ले ने किया है, या फिर इस दामो दरन ले, ये भी संभव है योर अनलर के, ये कार ये किसी तीसरे नहीं किया हूँ ये ये अनलर, मिस्टर हांडा, अब है दामले के मकान मालिक है, है? जी क्यों दामले साब, मैं अब लेट ढूंड लिया आपने, ढूंड लो, कहीं ऐसा ना हो, मुझे आपका सवान उठवा के बाहर भिक्वाना पड़े देखिए आप परशान मत हुई ये हॉनर साब, मैं बहुत जल्ल बेवस्था करने मालब, एक महीना, दो महीना, छे महीना हो गया, शरम नियादी तुमारे को, देखिए आप जानते हैं, मैं परशान हूँ, अरे दुनिया में सब को परेशानी है, सारी दुनिया की परेशान है, कैसा समाल, ये बूचना तुमारा काम नहीं है, शुकर मनाओ, इस गर में अभी तक रहने दे रहाँ तुमको, मेरा पुराना फरनीचर, चलिए अन्ना सहाब, सीदे मुद्दे पर आता हूँ, आप मिस्टर नरेंदर शा को कब से और कैसे जानते हैं, मैं नहीं तो, मैं सहायक वरुन बेठे है, पहचानते हैं ना आपने, अब बताइए जल्दी-जल्दी कि आप मिस्टर शा को कबसे और कैसे जानते हैं, एक्चली सर्थ, वाशी में एक बहुत बड़ा प्लॉट है, वो मैं खरीदने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मिस्टर शा का हूँ वो चोड़ने को तयार नहीं हो रहे थे, इसलिए उस प्लॉट को खाली करवाने के लिए आपने घंशु जी की साहे ताली, घंशु जी की, साहे ताली, और बिचारे अभय दामले जी को आपने भसाया, घंशु जी के द्वारा इनके लैप्टॉप बैग में बम रखवा कर नहीं नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, गंसु नहीं आसा किया होग उप मुझे पता नहीं, नहीं यह वो प्लॉट तो आप खाली करवाना चाहते थे, अब मिस्ट शाह की मिल्कियों से तो लाव आप ही का होता, इसलिए आपने उन्हें मरवाया, सर गंसु नहीं ऐसा किय कियो अजो कि नहीं मेर को बोला था कि वो किसी भी कीमत पर यह त्रॉट खाली करवा देगा, ना के बच्छी, यह तो Nah इत्द बपना ए रिखिया थे अजीं, अभेजी मिलने आए थे आप से, आपर मिलने आये थे आपसे, तो यह संभाव है ने किसी हाजमी दुआरा इनके लैपटॉप बैग में बम रख हवाया हो ताकि यह वही बैग मिस्टर शा के आफिस तक ले जाए क्योंकि यह मिस्टर शा के लिए काम करते थे अच्छा है ऐसा की हम है तो अभी तो साबीत कैसा करेगा अगर साबीत कर भी देंगे पाटक तो यह कैसे थाबित करेंगे आप के मिस्टर बबलू, मिस्टर नचिकेट शा, मिस्टर दामोदरन, मिस्टर हांडा और मिस्टर घंशू इन सारे मिस्टर उपो सिर्फ इतना ही नहीं पता था के अभई दामले की बैग में बॉम है और यह भी पता था की अभई दामले वो पौम वाला बैग में भूलने वाला है सोचने वाली बात है ना अभीजी आपने जो पहले कहा था के बाउब वाला बैग आपने उस केबिन में छोडा था तो यूचरा हूँ किया वो बात सरही थी जी… जे नहीं मैम, वो बैग भूल गये तो आ हम भूल गये थी… जान बूज के नही कूछ दिचोडा था जे नहीं नहीं? जे नहीं कोई भविष्य देख सकता है ऐसी कोई संभाव ना कोई चांस है जी नहीं नहीं दो विर्दो जिसने भी आपकी बैग में बॉंब रखा उसका इरादा सिर्फ मिस्टर शा को नहीं बलकि आपको भी मारना था और आपके साथ साथ ऑफिस में जितने भी स्काफ थे सब को मारने का इरादा था उसका में पूरी तरह से संभाव है कि इरादा यही रहो पाटक सर्ब आपकी सूच बहुत अच्छी है और आप चाहें उस दिशा में उसे इधर उदर दोड़ा सकते हैं लेकिन फिलाल जो सच है वो आपकी सोच से बढ़ा है और सच जई है कि वो बॉंब अगर मैंने पहले ही कुबूल किया होता कि मैं देदोश्य तो आथ इतनी आगे बढ़ती है नहीं है भाई मामला इतना ही गंबीर होता जैसे कि अब है वो सकता है सिथी और भी गंबीर होती है क्योंकि यहाँ बात तुम्हारे सच की नहीं है बात उस जूट की है जो वो लोग बोल रहे हैं अगर सब सच बोलने हैं तो तो फिर हमसे ही कोई चूप होई होगी सुचना पड़ेगा कि कौन व्यक्ति ऐसा है जो अब तक हमारे शक के दाएरे में नहीं है तो मेरी पत्नी सुधा ही है कि सामने मैंने डैक पैक किया था और फिर मैं लाने चला गया था नहीं मैं भी क्या बोल रहा हूं सुधा इसा न कि असी के लिए मेरी जान नहीं पाटक साब सुधा ऐसा कभी भी नहीं कर सकती है कभी नहीं नजगेत भाई आपके भाई के हाथ्से के बारे में सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा यह हाथ्सा नहीं था अनिके भाई था एक सोची समझी साज़िश थी जिसका शिकार मेरा फाई बना है मैंने न्यूज में सुना अबय दामले के बारे में क्या आपको लगता है कि उसने ही बॉम रखता होगा आपके भाई के केविन में नहीं मुझे अबय दामले पर नहीं किसी और पर शक्ति है किसी और पर किस पर किस पर है यह तो मैं अभी नहीं कह सकता हूँ लेकिन मोटा भाई के ऑफिस में बहुत घपला हो रहा था घपला हो रहा था मतलब मतलब यह कि जब मेरी आखरी बार मोटा भाई से बात हुई थी तो ओं कह रहे थे कि कंपनी में पैसों की हिरा फेरी हो रही है उस समय तो मैंने ध्यान नहीं दिया था लेकिन आप मुझे ध्यान देना हुगा कि मोटा भाई की मौत से किसको फाइदा पहुँच सकता था पबलू कंशू खांडा नचिकेद दामोधर इनहीं में से कोई है कौन है परुन भी भलकड होता जा रहा है उससे कहा था इसे गिफ्ट रैप करा ले अदालत की कारवाई शुरू की जाए और यह उनर शर्वप्रतम मैं अपने किये हुए भूल के लिए शमा पराइथना करता हूँ अधा बार वह अच्छा लगता है पाड़क साब यह जो नेचर और आपकी मॉडेस्टी आ रिली लाइक इड गलती होती माफी मांग लेते हैं वही गलती ना अभे को बेगुना मा के फस्टर में फटा से से बैग में यह अब बात कर्क भाई वे कहरे थे कि वह जो बोंब अभई के लेपडाप्क के लेका वह एंडिक अब नहीं और और रखा था आप कह रहे हैं कि वो बॉम उसकी बैग में था ही निए था ही निए था ही निए इसलिए तो कहे रहा हूँ भूल होगी शमा मांग रहो ने निए वो सब बाद में कर ले ना पिरने साबित था ही आप सवयह साबित मैं बता मैं दिखाता हूँ प्लीज Your Honor, Mumbai Police Bomb Squad और Forensics इस बात की पुष्टी कर चुकी है कि उस दिन जो Laptop Bag अभय जी के पास थी, वहू भहू ऐसी थी, क्या आप समर्थन देते हैं इस बाद को Mumbai Bomb Disposal Squad और Forensics इस बात की भी पुष्टी कर चुकी है, Your Honor के उस दिन अभय के Laptop Bag में इतना ही सामान था ऐसा ही Laptop, ऐसे ही पुस्तक, ऐसे फाइल, लंच बॉक्स और पेंसिल बॉक्स जैसवाल साब, Bomb ये, इसके क्या, मनना बुझा Bomb दे रहे है, मैं वाल साब, नकली है खुब हुव ऐसी ही कॉपी, जैसे कि उस Laptop Bag में थी अब एक चिश्टा करिया है कि ये इस Bag में फिट हो जाए ये, बैग में? जी, जी ताइम बेज दो मिरेक चा तो काम है हाँ करें, करें करें नहीं नहीं ये तो उस दिन थी बैग कि या इसके होते हुए आपको ये, इसके होते हुए ना, और क्या, जिप क्या बोलते है बंत करना है, जिप भी बंत करना है सिसी टीवी में इनके लैपटॉप अब देखा देखा बन था ना तो उपर के दिखाता हूं ना मैं आपको क्या हुआ फिट नहीं हो रहा फिट नहीं हो रहा यूर एफिट मलय हु हूँ डिसकारत यह होता है कि उस दिन भी वह बॉम्ब अभयद आमले के लैपटॉप बैग इस और ही नहीं जिसकारत यह होता है कि पहले से ही अनके इस टैलो कि सफ्च एलर में दाखिल होने से पहले पहले तerson किसी ने उसने अपना बैग वहां रखा और बैग वहां भूल कर चला गया कुछ दिर बाद बॉम का टाइमर पूरा हुआ और वो भटा क्योंकि बैग उसके एक्दम निकट सबसे ज्यादा चीथिड़े बैग के उड़े प्राग की गर्मी से बैग के हिस्से और बाउम के हिस्से एक दूसरे से चिपक गए जिसे की बाउम स्कॉट वालों को लगा कि बाउम उसी बैग में रखा गया जी यह रोट और ऐसा सोचना यही हमारी भूल थी सोचने वाली बात है चलो मान लेते हैं आप जो कह रहे हूं सचे लेकिन एक सच आपको भी मानना पड़ेगा अपातक साब वो सीसी टीवी कैमेरा वाला सच सेक्यूरिटी कैमरा जी और उसमें किसी भी इंसान को अभई दामले के लवा किसी इंसान को कैबिन में एंटर करके वो बाम रखते हूए नहीं देखा अब सोचने वाली बात है कि अगर अभय के बैग में नहीं था तो उनके हाथों में रहा होगा और सीसी टीवी कैमेरा में तो कहीं पर भी इनके हाथों में नहीं नहीं नजर आया तो फिर बाम आया कहा से एक सिंपल सी बात है एक मिनिट के लिए आपती बात को मान लेते हैं कि मैं अपने बैग में बम रटकर अपने ही सगे भाई को उडाने गया था लेकिन उनके कैबिन में मैं उस बैग को खोला तो हुगा उसमें से बम निकाला तो हुगा तो ये सारी फुटेज आपको सीची टीवी में जरूर दिखाई देती हैं एक्जाक्ली बातक साथ बहुत बुरी आदत है इनकी बिना सुने ही टोक देते हैं यॉर अनर ये सब इन्होंने किया हो अगर इनका बैग कोई साधारन बैग होता तो किन तू इनका बैग ऐसा नहीं था क्यों ठीक है रहा हूं मिस्टर शाम क्या मतलब है आपका साधारन बैग नहीं था कहना क्या चाते हैं साधारण बैग नहीं था मतलब बैग साधारण नहीं था कुछ खास था उस बैग में और एक खास दुकान से आपने लिया था कौन से दुकान जिनिया था सनी सनी लेधर फैशन्स भारवी इस्ट नहीं वो नहीं वैसे दो बैग आपने लिए थे एक बैग साधारण था दूसरा कुछ खास योरॉनर उस बैग की खासियत को उस बैग की विशेश्टा को मैं चाहता हूँ कि सनी लेजर फैशन्स के मालिक शाहबुदीन जी आकर हमें बताए आईए शाहबुदीन जी आईए योरॉनर अनुरोद करता हूँ में अदालत से कि शाहबुदीन जी को यहीं इस बैग की खासियत दर्शाने का अफसर दिया जाए और इनकी बातों को दस्तावेज में दर्श भी किया जाए अनुमाती योरॉनर ये शाहबुदीन जी है तनी लेजर वर्क्स के मालिक हा सर मिस्टर नचिकेट के लिए ऐसे दोनों बैग मैंने बनवाए थे एक साधारंड और एक खास शाबुदीन जी नियादीश महदे को इस बैग की खासियत के बारे होता है इसमें खासियत है इस हैंडल के पास एक बटन है जो दबाते ही नीचे वाला हिस्सा बाहर आता है और अंदर का माल सब बाहर आ जाता है बिना बैग खोले योरॉनर कुछ इस प्रकार से आतो श्टन अच्छी केद शाह शाह जूनियर कुछ कहना जाते हैं या मैं आगे स्वष्ट करना है पार्टर साब अब खैने के लिए क्या रह गया है एक्जक्ली खेड़ी साब आपने मेरा जूट पकड़ लिया मैंने ही अपने भाई को मारा आंची उनका करोडों का बिजनस मेरा हो सके मुटा भाई आप झाल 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 देफेंस रेस्ट शरॉण यादालत मिस्टर नरेंदर शाह के गतल के इल्जाम में उनके भाई नर्ची केट शाह को दोशी मानते हुए इन्हें फॉरन किरफ्तार करने का हुकम देखें और मिस्टर अभैद आमले को निर्दोश मानते हुए इस केस से बाईजद बरी करती हुए The case is closed जैस्वल साब सोचने वाली बात है कि सोचना क्या है अरे हाथ मन चड़ो हाथ मिलाओ बदाई हो अरे भाई तुम्हारी बात चल रही थी एक मित्र के साथ कह रहे थे कि तुम जैसे फिलमंज व्यक्ती के लिए उनकी कमपनी में एक नौकरी है अगर तुम चाहो तो और वो जो वादा तुमने मुझ से किया याद है जी मुझे याद है जिन्दगी प्ठीने के लिए होती है हाँ इसी बात पे हरिवंच राय बच्चन सहाब की कुछ मुलतियां याद आ रही है हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती असफलता एक चुनोती है स्विकार करो क्या कमी रह गई देखो सुधार करो जब तक न सफल हो नींद चैन को त्यागो तू संघर्श करो मैदान छोड मत भागो तू कुछ किये बिना जैजैकार नहीं होती हिम्मत करने वालों की हार नहीं होती और भी दिल्चस्ट कहानी देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें